नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। <clears throat> आज मैं आपको करा रही हूँ आपके रीडिंग अभियान हिंदी की कार्यपत्रिका नंबर पंद्रह। आज की थीम है हमारी कविता में या लय में कविता गाना, यानी कविता गायन है आज की थीम, जो कि कल की भी थी। जैसे कि आप जानते हैं कि आपका तीसरा सप्ताह चल रहा है और आपकी क्लास है सेकंड। तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, आपका section A B C D, आपका नाम लिखेंगे, आपके टीचर का नाम लिखेंगे, डेट डालेंगे जो कि है तीन फरवरी दो हज़ार बाईस, और फिर हम ये वर्कशीट शुरू करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आपकी वर्कशीट। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है। एक बच्चा इसी तरह की सर्दी इसी तरह की सर्दी से परेशान परेशान होकर नीचे दी गई दी हुई कविता गा रहा है। आप भी कविता को लय में गाते हुए हाव भाव के साथ पढ़िए और जानिए कि सर्दी में उसे कैसे सर्दी ने उसे कैसे परेशान किया। तो एक छोटा सा बच्चा है जो कि सर्दी से बहुत परेशान है, क्योंकि इस समय सर्दी भी बहुत ज़्यादा है, तो वो कैसे अपने आप को मनोरंजन कर रहा है अपना और ये कविता गा रहा है। चलिए पढ़ते हैं। जाड़ा, जाड़ा का मतलब होता है सर्दी। हम आम बोलचाल की भाषा में इसे जाड़ा कहते हैं। सर्दी ने नाक में कर दिया दम, लेकिन कुछ नहीं कर सकते हम। कंबल के अंदर भी सर्दी, कंबल के बाहर भी सर्दी, इतनी सर्दी किसने कर दी कि अंडे की भी जम गई जर्दी। तो मतलब नाक में दम कर दिया, मतलब बहुत परेशान कर दिया इस सर्दी ने। अगर कंबल के अंदर रहते तो भी सर्दी है, बाहर रहते तो भी सर्दी है। इतनी सर्दी किसने की है कि अंडे के अंदर जो परत है, अंडे की जो जर्दी है वो भी जम गई है। पता नहीं इतनी सर्दी कहाँ से आ गई। पतले मोटे छोटे सिकुड़ी सबकी चाल हो गई, छींक छींक कर सर्दी में नाक सबकी लाल हो गई। धूप में बैठे तो भी सर्दी, छाँव में बैठे तो भी सर्दी, इतनी सर्दी किसने कर दी कि अंडे की भी जम गई जर्दी। तो चाहे हम पतले हों चाहे मोटे हों, छोटे हों या बड़े हों, सभी सर्दी के मारे सिकुड़ रहे हैं, सभी को बहुत ठंड लग रही है। छींक छींक कर जुकाम हो गया है, हमारी नाक लाल हो गई है। धूप में अगर हम बैठ रहे हैं तो भी सर्दी लगती है, छाँव में बैठ रहे हैं तो भी सर्दी लग रही है। ये इतनी सर्दी किसने कर दी है कि अंडा भी जमने लग गया है। तो ये बच्चा बहुत परेशान है इस सर्दी के मौसम से। हम भी बहुत परेशान हो जाते हैं ना जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है और हमें कहीं जाना हो, हम कुछ और करना चाहते हैं, तो अब ठंड के मारे तो हमें बाहर निकलने का मन ही नहीं करता है ना। तो आप सभी को अपने आप को ठंड से बचाना है, ठंड के साथ साथ कोरोना के ओमी ओमिक्रॉन वायरस से भी बचाना है और घर पर रहना है और प्रोटेक्टेड रहना है। चलिए देखते हैं अब इसके प्रश्न क्या है। आपको सर्दी का मौसम कैसा लगता है? आप सर्दी से बचने के लिए क्या क्या करते हैं? अपने शिक्षक तथा तथा अभिभावकों को बोलकर बताइए। मैं अपना पर्सनली बताऊं तो मुझे सर्दी का मौसम अच्छा लगता है। <laughs> ठीक है, आपको अगर खरा अच्छा नहीं लगता है तो आप वो भी लिख सकते हैं, पर मुझे सर्दी का मौसम अच्छा लगता है तो इसलिए मैं अच्छा लिखूंगी। ठीक है, मुझे सर्दी का मौसम मौसम अच्छा लगता है अच्छा लगता है। और सर्दी से बचने के लिए, सर्दी से बचने के लिए मैं स्वेटर, जुराबें जुराबें व दस्ताने पहनती हूँ। ठीक है? मुझे सर्दी का मौसम अच्छा लगता है और सर्दी से बचने के लिए मैं स्वेटर, दस्ताने और जुराबें पहनती हूँ। आपको कैसा लगता है आप वो लिख सकते हैं और उससे आप कैसे बचते हैं वो भी लिख सकते हैं। ठीक है? <clears throat> अगला प्रश्न है, बच्चों आप सर्दी से बचने के लिए कौन कौन से कपड़े पहनते हैं? बोलकर या लिखकर अपने अभिभावक को बताइए। तो हम सर्दी से बचने के लिए क्या क्या कपड़े पहनते हैं? सेम वही कपड़े पहनते हैं जो कि आप सर्दी से बचने के लिए क्या करते हैं वाले हैं। ठीक है? तो हम सर्दी से बचने के लिए ऊनी कपड़े पहनते हैं। ऊनी कपड़े जैसे स्वेटर, जैकेट, जुराबें व दस्ताने पहनते हैं। ठीक है? ये चीज़ें हम करते हैं। हम सर्दी से बचने के लिए हम गरम गरम चीज़ें भी खाते हैं, आप ऊपर वाले में लिख सकते हैं। ठीक है? आगे देखें। बच्चों, ये पिक्चर आपको दी गई है, इसमें ये आपस में क्या बातचीत कर रहे होंगे, ये आपको अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस करना है और लिखकर अपनी टीचर को भी सुनाना है। तो उम्मीद है आपके लिए वर्कशीट यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।